Hello and a very very warm welcome to all my dear lovely students. कैसे हो आप सब बच्चा लोग? तो चलिए बिना देर करे हमारे स्प्रिंट के One Shot रिवीजन सीरीज का एक और लेक्चर की शुरुआत कर ली जाए। तो स्टूडेंट्स, क्या होने वाला है खास? आज हम एक बीहाइव का लेसन करेंगे और एक मोमेंट्स का, ठीक है। तो बीहाइव का कौन सा लेसन हम डिस्कस करने वाले हैं? We are going to discuss KATHMANDU. बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा लेसन है, more of detail based. Nepal का कैपिटल है KATHMANDU, और KATHMANDU में क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिनका यहाँ पर जिक्र हो रहा है। ओके, कुछ फैक्ट्स बता रखे हैं, वो फैक्ट्स हमें पढ़ने हैं और समझने हैं। एंड मोमेंट्स का लेसन होगा the last leaf, वो आखिरी उम्मीद। उम्मीद पर ही तो ये दुनिया कायम है। खत्म सब कुछ हो सकता है पर एक उम्मीद हमें जिंदा रखती है, वो उम्मीद जिसके भरोसे हम अपनी ज़िंदगी को एक पॉजिटिव वे में देखते हुए आगे बढ़ जाते हैं। सो स्टूडेंट्स, चलिए इन दोनों लेसन्स को कर लिया जाए। शुरुआत करते हैं KATHMANDU से। चलिए let's begin. सो जब बात करते हैं हम KATHMANDU की, ये नेपाल का है कैपिटल, ठीक है। This is capital of Nepal और बहुत ही अच्छी ये जगह है, बड़ी ही सुंदर जगह है, टूरिस्ट स्पॉट है, बहुत सारे लोग यहाँ घूमने जाते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारे लेसन में किन किन चीज़ों का जिक्र हो रखा है। Okay my dear students, so यहाँ पर इस लेसन में दो फेमस टेम्पल्स का जिक्र हुआ है KATHMANDU के। Two famous temples in KATHMANDU, two famous temples in KATHMANDU, okay, two famous temples. अब यहाँ पर आपको साफ साफ ये समझना होगा that in this lesson KATHMANDU, it's a description of the two famous temples. कौन से कौन से हैं टेम्पल्स इस शहर के? दो फेमस टेम्पल्स कौन से हैं ये बेटा? पशुपतिनाथ टेम्पल और बौद्धनाथ स्तूपा, ठीक है, पशुपतिनाथ टेम्पल और बौद्धनाथ स्तूपा। अब इन दोनों टेम्पल्स के बारे में यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। वहां पर बेटा बुद्धिज्म का बहुत ज्यादा चलन है, वहां पर बुद्धिज्म का बहुत ही ज्यादा चलन है, लोग मानते हैं उसे, ठीक है। तो इन दो टेम्पल्स के बारे में वहाँ आसपास क्या कुछ है, ठीक है, वहाँ का माहौल कैसा है, वहाँ बहुत सारे लोग क्यों आते हैं, वहाँ की खासियत क्या है, यहाँ पर मेंशन है। चलिए देखते हैं। अब पहले बात करेंगे पशुपतिनाथ टेम्पल की। ये बड़ा ही फेमस टेम्पल है नेपाल का, पशुपतिनाथ टेम्पल, ठीक है, KATHMANDU में ये है। यहाँ पर साइन प्रोक्लेम्स, वहां पर ना एंट्रेंस में एक साइन है, एक बोर्ड है जहां पर लिखा है entrance for the Hindus only. जी हाँ, सही पढ़ा आपने, entrance for the Hindus only. There is much crowd and utter confusion. वहां पर बहुत ज्यादा भीड़ है और फुल ऑफ कंफ्यूजन है, कौन कहाँ जा रहा है, क्या कर रहा है, पता ही नहीं। All sorts of animals roam around through the grounds. वहां पर हर तरह का अलग अलग एनिमल्स ग्राउंड्स में घूम रहे हैं। जैसे कि मैंने कहा ये लेसन पूरा फैक्चुअल बेस्ड है, मतलब वहां पर जो है वो आपको डिस्क्राइब करके बता रखा है, ठीक है।
There are so many people, so many animals, they are pushing each other to somehow make their way to the Lord. वो भगवान के दर्शन करने के लिए धक्का मुक्की चल रही है, एक दूसरे को मारा मारी चल रही है और वो आगे बढ़ना चाह रहे हैं। एनिमल्स भी हैं वहाँ पर बहुत सारे और ह्यूमन बीइंग सब लोग तो हैं ही, तो धक्का मुक्की करके वो आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। A group of westerners claims itself to be Hindus. तो ना ग्रुप वेस्टर्न मतलब बाहर से भी लोग आए हुए हैं और अपने आप को हिंदूज कहते हैं, वो अंदर जा रहे हैं मंदिर में देखने। It struggles for permission to come in. उन्हें काफ़ी दिक्कत हुई परमिशन मिलने में अंदर आने के लिए, but the policeman at the gate is not convinced. आप बेटा कई बार देख सकते हो फॉरेनर्स को बाहर से ही पता चल जाता है ना, पता चल जाता है ना। सो, यहाँ पर ना ये लोग बोल रहे हैं कि हम इंडिया से ही हैं, हमें अंदर आने दो, हमें अंदर आने दो, पर पुलिसमैन मान ही नहीं रहा है, परमिशन ही नहीं दे रहा है। और वहाँ पर आप देखोगे कि आसपास ना बंदर फाइट करते हुए नजर आएँगे आपको। होते हैं ना बहुत सारे जब बंदर होते हैं तो सारा हुड़दंग मचाते हैं, लड़ाई कर रहे हैं वहाँ पे। आगे बढ़ते हैं, belief about it at the river. तो वहाँ पर ये जो पशुपतिनाथ टेंपल है, बहुत ज़्यादा लोग इस पर विश्वास करते हैं, बड़ी मान्यता है जिसे हम कहते हैं। वहाँ पर एक रिवर भी है जिसका जिक्र होता है, उस रिवर का नाम है holy Bagmati, Bagmati river. It flows by the side of the temple. इस टेंपल के साइड में वो रिवर फ्लो करता है। वहाँ पर एक औरत वॉशर वुमन है जो कपड़े धो रही है एट इट्स बैंक्स, उस नदी के किनारे, वो washerman at its bank, banks मतलब किनारे पर। There is a small shrine also on the river bank. It seems that half of the shrine in the, is in the river, the other half out of it. The people believe that the whole of the shrine will come out of the river one day, then the goddess inside will escape, then the evil period of Kali Yuga will come to an end. यहाँ पर ना बेटा आपको समझना होगा, इस मंदिर के साइड में एक रिवर है और वहाँ पर एक श्राइन है, ठीक है। वहाँ से आधा रिवर में डूबा और आधा बाहर है। जिस दिन पूरा बाहर निकल जाएगा इसका मतलब गॉडेस बाहर आ जाएँगी और कलयुग खत्म हो जाएगा। काली माँ गॉडेस बाहर आ जाएँगी और कलयुग अंत हो जाएगा कलयुग का। सो ये मान्यता है वहाँ की, ठीक है, ये वहाँ की मान्यता है। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। पशुपतिनाथ टेंपल बड़ा ही सुंदर है, बड़े ही लोग वहाँ पर आते हैं, धक्का मुक्की चल रही है, एनिमल्स, लोग, बहुत कुछ वहाँ पर कंफ्यूजन क्रिएट हो रखा है। लोग परमिशन लेके अंदर आने की कोशिश कर रहे हैं, जानवर वहाँ, मंकीज वहाँ फाइट कर रहे हैं। वहाँ पर साइड में एक रिवर है, बागमती रिवर, वहाँ वॉशर वुमन अपने कपड़े धो रही है, धोबन, ठीक है। तो वहाँ का आपको पशुपतिनाथ टेंपल का डिस्क्रिप्शन मिल गया। अब हम बात करेंगे बौद्धनाथ स्तूपा का। There is a sense of stillness, वहाँ पर एक अजीब सी शांति है, एक सुकून है यहाँ पर। बुद्धिज्म है तो सुकून तो मिलना ही था। There is a road running round the temple, जो रोड जा रही है ना टेंपल की तरफ, वहाँ पर some shops, small shops of Tibetan immigrants stand on its outer edge, there are no crowds here. जैसे पशुपतिनाथ टेंपल में वहाँ पर लिखा है ओनली हिंदूज आर अलाउड, ठीक है, और वहाँ पे जो भीड़ भड़ाका है, जो क्राउड है, कहने के एनिमल्स, इंसान, सब धक्का मुक्की, कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है। मेरा बौद्धनाथ स्तूपा में एक अजीब सा सुकून और एक प्यारी सी शांति है, ज़्यादा भीड़ भड़ाका बिल्कुल भी नहीं है। और टिबेटियन, वहाँ पर टिबेटियन इमिग्रेंट्स की छोटी छोटी दुकानें हैं आउटर एज में, और वहाँ पर बेटा there is no crowd here, ये बात याद रखिएगा, बिल्कुल भी क्राउड नहीं है, there is peace, there is सुकून ओवर हियर, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। What the author says about KATHMANDU bazaar. अब बेटा कॉमन सी बात है, दोनों मंदिरों के बारे में बताने के बाद में यहाँ हमारे जो ऑथर हैं वो ना KATHMANDU बाजार के बारे में बताते हैं, ठीक है। वहाँ का फेमस बाजार है ये। KATHMANDU एक बहुत ही क्राउडेड प्लेस है। So there are deities in the busiest streets. तो मतलब वहाँ पर ना जो भक्त हैं फुल ऑन स्ट्रीट्स को बिजी रखते हैं, लोग वहाँ पे घूमते फिरते रहते हैं। These streets are crowded with fruit sellers, flute sellers, hawkers of the postcards, etcetera. The shop sell western cosmetics, film rolls and chocolate. अब बेटा बाजार है तो वहाँ पे अलग-अलग तरह का सामान तो बिकेगा ही, तो क्योंकि लोगों का आना जाना ज़्यादा है तो वहाँ की जो मार्केट है, जो बाजार है, उनमें अलग-अलग तरह की बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, वहाँ पे बांसुरी बेचने वाले, फल बेचने वाले, अपने जो पोस्ट कार्ड्स को मतलब वो जो बांटने वाले नहीं होते, जो पोस्ट कार्ड इधर से उधर हॉकर मतलब चिल्लाकर जो बुलाते रहते हैं वो लोग, ठीक है, बेचते रहते हैं चीज़ों को। वेस्टर्न कॉस्मेटिक्स है, बाहरी कॉस्मेटिक्स के आइटम्स वहाँ पर बिकते हैं, फिल्म रोल्स बिकते हैं, चॉकलेट्स बिकती है, बहुत सारी चीज़ें। और वहाँ पर अगर आप जाओगे तो वहाँ पर आपको सुनने को फिल्मी गाने भी मिलेंगे, फिल्मी songs, film songs can be heard. Car के हॉर्न्स बजते रहते हैं, साइकिल की बेल्स रिंग होती रहती हैं। Stray cows low low at the people, वहाँ पर ना ऐसे ही खुले में गाय घूम रही हैं, ओके, जैसे स्ट्रे डॉग्स होते हैं वैसे स्ट्रे काउज भी होते हैं बेटा, ठीक है। तो हर तरफ आपको नजर आएगा कि फुल ऑन भीड़ भड़ाका है, साइकिल की बेल सुनाई दे रही है, कार के हॉर्न सुनाई दे रहे हैं, गाने सुनाई दे रहे हैं, यहाँ वहाँ गाय की आवाज़ें सुनाई दे रही है, स्ट्रे डॉग्स जो इधर उधर घूम रहे हैं। In the market place the author indulges himself mindlessly. जो ऑथर है वो बस यहाँ पर ऐसे ही घूम रहा है इस गली में, चीज़ों को देख रहा है, नोटिस कर रहा है mindlessly. He plans to go back home. अब फाइनली वो सोचता है चलो अब मुझे घर वापस चले जाना चाहिए, और फिर वो एंटर करता है, he enters Nepal Airlines office and buys a ticket for Delhi. तो अपनी टिकट खरीद लेता है वो दिल्ली की टिकट, और फिर वापस आ जाता है to his hotel. He comes back to his hotel. तो बात यह है, जो हमारे ऑथर है पशुपतिनाथ टेम्पल के बारे में बात करते हैं, बौद्धनाथ स्तूपा के बारे में बात करते हैं, KATHMANDU के बाजार के बारे में बात करते हैं, क्या कुछ उन्होंने देखा। फिर वो बात करते हैं फ्लूट सेलर के बारे में। In the corner of the square near the hotel, hotel के नजदीक ही एक फ्लूट सेलर था। फ्लूट सेलर मतलब बांसुरी बजाने वाला, देखो ये ऐसे, ठीक है, फ्लूट सेलर था। He catches his attention. वो जो फ्लूट सेलर बांसुरी बेचने वाला था उसकी तरफ हमारे ऑथर का अटेंशन गया। अरे ये कौन, ऐसे अटेंशन गया क्यों? His carefree style pleases him. He doesn't sell his flutes like others. उसका ना बिल्कुल ही केयर फ्री बिंदास एटीट्यूड था, वो बाकियों की तरफ फ्लूट नहीं बेच रहा था, बल्कि they cry to sell their wares. In fact flute music always attracts him. It reminds him of the commonality of mankind. तो यहाँ पर ना इंसानों में जो एक कॉमन फैक्टर है, लोग क्या चिल्ला चिल्ला के अपना सामान बेचते हैं, ये बांसुरी की आवाज़ ही अलग फील देती है और उस आवाज़ से ये लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही थी। और हमारे ऑथर को ये आवाज़ बड़ी ही पसंद थी, बांसुरी की मीठी आवाज़ बड़ी ही पसंद थी। तो फ्लूट सेलर ने इसको अट्रैक्ट किया था, बांसुरी बेचने वाले ने, ठीक है।
ओके, आगे बढ़ते हैं। और अब फ्लूट्स की बात आएगी तो अलग अलग तरह की फ्लूट्स होती है ना बेटा आजकल, और म्यूजिक, फ्लूट का जो म्यूजिक होता है बड़ा ही अट्रैक्टिव, लोगों को पसंद आता है। देखो different flutes and flute music. There is no culture that does not have its flute. Her culture में अपनी अलग तरह की एक फ्लूट होती है बेटा। The deep bansuri is of Hindustani classical music. जो डीप बांसुरी है वो किसके लिए है? हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक की। Flutes of South America are clear and breezy. South America जो फ्लूट्स है वो बिल्कुल क्लियर है और अलग तरीके से ब्रीदी है। The Chinese ones are high pitched. The music of the flutes is universal. बांसुरी को हल्के में लेने की गलती मत करना, अलग अलग जगह की बांसुरी में अलग अलग खासियत है जो कि यहाँ पर मेंशन कर रखी है। Its motive force is the breath. पूरा यहाँ पर सांस का खेल है, सांस को कैसे छोड़ते हो कैसे लेते हो आप, right. It unites all in one single thread of universality. Universe के अलग अलग देशों को एक साथ एक सिरे में जोड़ती है ये फ्लूट की आवाज़, क्योंकि एट द एंड अलग अलग देशों की अलग अलग पहचान है, बस सांस का ही तो खेल है पूरा। पर देखो कितना फर्क हो जाता है, समझ रहे हो बात को? देखो एक फ्लूट से कैसे इस दुनिया को जोड़ा गया है, आया ना? यस। अब ऑथर अपना एनालिसिस करते हैं बांसुरी के बारे में। क्या कहते हैं? Author is affected by the phrases on the bansuri. It surprises him. He returns home after long absence abroad. He did not think earlier of the details and their significance. जब ये बांसुरी को देखता है, उसको एनालाइज करता है और देखता है उसमें जो लिखा है ना, उसे थोड़ा इंस्पायर करता है, थोड़ा इंटरेस्टिंग लगता है। ये वापस आकर उसके बारे में और जानने की कोशिश करता है, एनालिसिस करता है। और आप समझिए ऐसा पहले कभी नहीं हुआ इसके साथ। एक लॉन्ग एब्सेंस के बाद वो वापस आया था, है ना। So he did not think earlier of the details and their significance. कभी इसने फ्लूट्स के बारे में, उनकी खासियत के बारे में, उनकी इंपॉर्टेंस के बारे में कभी सोचा ही नहीं। तो ये बड़ी ही अलग सी बात लगी इस बार इसे। सो, नेपाल के बारे में बहुत ही बढ़िया तरीके से बताया गया है, हाँ या ना। इट्स अ वेरी वेरी, एक ऑथर, एक लेसन का जो बंदा है जिसने लेसन लिखा है, वो नेपाल घूमने गया, क्या क्या देखा उसने, कैसा फील किया, फ्लूट से वो कैसे अट्रैक्ट हुआ, फ्लूट सेलर से अट्रैक्ट हुआ, उसने देखा अलग अलग तरह की फ्लूट्स हैं, यही फ्लूट्स हमारी दुनिया को एक करती हैं, अलग अलग सांसों का ही तो खेल है पूरा। तो कैसे ये इंस्पायर हुआ वो फ्रेजेस को पढ़कर जो फ्लूट के ऊपर थे और उनके इंपॉर्टेंस और सिग्निफिकेंस को जानने की उसने कोशिश की। सो क्लियर एवरीबॉडी, आगे बढ़े अगले लेसन की ओर जो कि है the last leaf. जी हाँ, the last leaf, वो आखिरी पत्ता, पत्ता पत्ता है, डाली डाली है। एक पत्ता कैसे एक इंसान को उम्मीद दे सकता है बच्चों? एक मरते हुए को एक पत्ते का सहारा है यहाँ पर। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा लेसन है। दो दोस्त हैं, जॉन्सी और स्यू, ये दोनों एक साथ रहते हैं। जॉन्सी बीमार हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव हो जाती है, उसे लगता है मैं मरने ही वाली हूँ। और सू उसमें पॉजिटिविटी लाने की कोशिश करती है, उसको एनकरेज करने की कोशिश करती है, उसको बोलती है तू ठीक हो जाएगी, टेंशन मत ले, बट उसमें कोई पॉजिटिविटी का कतरा भी नहीं आता। बहुत सारी कोशिश करती। फिर ऐसा क्या हुआ कि एक बीमार लड़की अचानक से उसके अंदर जीने की उम्मीद जाग उठी। चलिए बताती हूँ क्या हुआ। सो the last leaf में हमारी जॉन्सी और स्यू, ये दो मेन कैरेक्टर्स हैं, दो दोस्त हैं। इसमें जॉन्सी जो है वो बीमार है और स्यू एक पॉजिटिव पर्सनैलिटी है, एक पॉजिटिविटी लाने की कोशिश करती है इसमें। और यहाँ पर बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं एक पेंटर। कौन है वो, क्या हुआ, चलिए जानते हैं। ओके, तो सबसे पहले इस लेसन का राइटर जो है, ठीक है, ओ हेनरी। इनका एक्चुअल नेम तो विलियम सिडनी पॉटर है, पर उनका राइटिंग नेम है, पेन नेम जिसे हम कहते हैं, ओ हेनरी। ठीक है, बहुत ही फेमस कहानी है इनके द्वारा ये लिखी हुई। कैसे ओ हेनरी एक छोटी सी उम्मीद explains that a little hope given by old artist gave new hope to gave new hope and life to the young artist to live and fulfill her dreams. जैसे कि मैंने कहा, एक पेंटर ने कैसे उसमें ज़िंदगी जीने की उम्मीद भर दी। सो बेटा लोग, बड़ी इंटरेस्टिंग सी है ये बात, तो चलिए जानते हैं कि ओ हेनरी ने ऐसा क्या लिखा है, जो पेंटर थे उसने ऐसा क्या कर दिया जिस वजह से हुआ। So this story revolves around the two young artist, दोनों यंग आर्टिस्ट हैं ये। इनका नाम क्या है, स्यू एंड जॉन्सी। जैसे कि मैंने आपसे कहा, वो लिव टुगेदर, वो साथ रहते थे दोनों आर्टिस्ट। तो स्टोरी किसने लिखा है, ओ हेनरी ने लिखा है। और यहाँ साफ साफ पॉजिटिविटी इंस्टिल करने की बात हो रही है, उम्मीद देने की बात हो रही है, new seeds of hope to live and fulfil her dreams. उसके अंदर नई उम्मीद जगती है अपनी ज़िंदगी जीने की, अपने सपने पूरे करने की। और वो कैसे, एक बार जॉन्सी बीमार हो गई। वंस जॉन्सी फेल इल, किस वजह से उसको निमोनिया हो गया था। क्या हो गया था, निमोनिया। उसकी फ्रेंड ऑब्वियसली, उसकी फ्रेंड को उसको काफ़ी चिंता होने लगी। Her friend Sue was really kind by nature, काफ़ी अच्छे नेचर की थी और उसका काफ़ी ध्यान रखा। डॉक्टर अरेंज किया, उसकी दवाइयों का ध्यान रखा। तो बढ़िया तरीके से स्यू अपनी दोस्त जॉन्सी का ध्यान रख रही थी। तो अब हुआ तो हुआ क्या, हुआ ये, Johnsy had given all hope and somehow she started thinking that she would never be healthy again. अब क्या किया इस लड़की जॉन्सी ने जो बीमार हुई, उसने अपनी सारी उम्मीदें छोड़ दी, अब मैं जी नहीं पाऊंगी। बड़ी ही निराश हो गई, दुखी हो गई। उसे लग रहा था कि वो वापस कभी हेल्दी होगी ही नहीं। सीइंग हर डिटोरिएटिंग कंडीशन, वो उम्मीद हारने लगी थी और उसकी तबीयत खराब होने लगी थी। और उसकी खराब तबीयत को देखकर डॉक्टर ने एडवाइस किया, advise giving her some hope to live and free her from all worry. उसको उम्मीद दो ताकि वो चिंता से मुक्त हो जाए, वो टेंशन ना ले, रिलीव्ड रहे और पॉजिटिवली will power के साथ वो सर्वाइव कर सकती है, बट वो नहीं कर रही ऐसे। तो डॉक्टर ने उसको बोला था उसको उम्मीद दो, उसको जीने की खुशी दो, ठीक है, चीयरफुल करो उसे। और स्यू ने पूरी कोशिश की। Sue try to cheer her up and gave her canvas to paint. उसने एक कैनवस दे दिया, तो ये पेंट कर, तेरे मन को हल्का कर, तेरा जो मन करता है पेंट कर, अपने अपने जो भी तेरे थॉट्स है वो पेपर पे लेके आ जा। But she did not pay any heed, उसने कोई ध्यान ही नहीं दिया, कोई इंटरेस्ट ही नहीं दिखाया। And just thought about the ivy vine and its losing leaves. अब ये किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं दे रही। फिर सोच किसके बारे में रही है, अपने खिड़की से बाहर एक पेड़ है जहाँ पर पत्ते हैं, वो पत्तों को गिरते हुए देख रही है, लूजिंग लीव्स, वो पत्तों को गिरते हुए देख रही है। अब होगा क्या, आप बीमार हो, आपको मैं समझाने की कोशिश कर रही हूँ, आपको दवाइयाँ दे रही हूँ, आपको पॉजिटिविटी आपके अंदर लाने की कोशिश कर रही हूँ और आप मेरे तरफ ध्यान ही नहीं दे रहे, कहीं और ही देखे जा रहे हो। वही हो रहा है यहाँ पर, ये कहीं और ही देख रही है जॉन्सी। सू ने बहुत कोशिश की इसको पॉजिटिव करने की, बट इसका ध्यान तो बाहर झड़ते हुए पेड़ के पत्तों पर है, वहीं पर देखी जा रही है ये। और अब होगा क्या, वो ना पॉजिटिवली सोच ही नहीं पा रही थी और वो बहुत डिप्रेस्ड फील करती थी। कई बार होता है कुछ लोग कितना भी मोटिवेट कर दो आप मोटिवेट नहीं होते, क्योंकि आपका ध्यान है ही नहीं, आप उनकी बात ठीक से सुन ही नहीं रहे हो, आपके अंदर वो पॉजिटिविटी है ही नहीं। तो वहाँ पर ना वो कुछ सोच ही नहीं पा रही थी और बड़ी डिप्रेस्ड हो रही थी। तो स्यू ने बहुत कोशिश करी इसको कन्विंस करने की, but Johnsy told her that after the last leaf fell from the ivy vine she would also lose her life. तो अब जॉन्सी के बात में एक दिमाग में एक बात फिट हो गई। उसने कहा जब आखिरी पत्ता गिर जाएगा ना उस पेड़ पे से, तब मैं मर जाऊंगी। सो उसने अपनी ज़िंदगी की डोर उस आखिरी पत्ते को दे दी थी कि वो गया और मैं गई। अरे वाह, अब क्या करें। तो आप समझ रहे हो, एक थॉट है, डिप्रेशन में ऐसा होता है कि हम एक छोटी सी चीज़ से अपने आप को रिलेट कर लेते हैं। The ivy vine has nothing to do with her recovery or illness of her, but still she believes so and used to count the leaves of the vine. उस पत्तों का इसकी ज़िंदगी से कोई लेना देना ही नहीं है, पर उसने अपनी ज़िंदगी की डोर वहां पर बांध ली। उसने सोचा ये पत्ता लास्ट गिरेगा और मैं मर जाऊँ। अब इस थॉट प्रोसेस का करे तो करे क्या, बताओ बताओ। कितना भी अच्छे से समझा लिया ये माने ना, और अपनी ज़िंदगी एक पेड़ के पत्ते के पीछे उसके भरोसे बैठी है ये। अब होगा क्या, सू को बड़ा बुरा लगा ये देख के कि वो ना वो पेड़ को देखे जा रही है, पत्ते गिर रहे हैं और उसे लगता है जिस दिन आखिरी पत्ता गिरेगा उस दिन मैं मर जाऊंगी। अब ये करे तो करे क्या। And she knows that Johnsy has become depressed. उससे पता चल गया था कि वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस हो गई थी और वो ना यही बात अपने नेबर को कहती है, बहरमान। बहरमान नाम के एक बड़े ही बड़े ही बढ़िया आर्टिस्ट थे। इन्होंने अपने नेबर को, बहरमान को जॉन्सी की कंडीशन बताई। अब she told her about Johnsey's condition and how she has depended on ivy vine for her survival. कैसे एक पेड़ के पत्ते के भरोसे है ये, ये बात उसने बता दी। हमारे बहरमान, सून बहरमान ने क्या किया, visited her but found her sleeping. वो जब उससे मिलने गए तो देखा कि जॉन्सी वो सो रही थी। It was raining incessantly, बहुत तेज बारिश हो रही थी उस रात। Sue and Behrman sat in the next room. तो वो सो रही थी ना जॉन्सी, तो सू और बहरमान पड़ोस के रूम में बैठे। Johnsy peeped outside and saw that, उसने जॉन्सी ने ना ऐसे बाहर झुक के देखा और ये देखा कि लास्ट लीफ जल्दी ही गिरने वाला है। That last leaf will fall soon and she will also die with that. वो अपने पेड़ की तरफ देख रही है, उसकी नज़र वहीं पे है। सोते सोते भी बीच में उठ के वो वहाँ देखती है बारिश आ रही है, उसे लग रहा है बहुत तेज तूफान आएगा और वो पत्ता गिर जाएगा, और जैसे ही आखिरी पत्ता गिरा मेरी जान भी गई। अब क्या करें।
अब हुआ ये, to this the old man just, उसने ना देखा, ओल्ड मैन बहरमान ने जॉन्सी को बाहर ऐसे पत्ते को देखते हुए देख लिया। अब देखो इसने क्या किया, बिना कुछ कहे वो चला गया और उसने डिसाइड किया कि मैं एक ऐसा सिमिलर लीफ ड्रॉ करूंगा, पेंट करूंगा। Instead of that and tied it on the creeper. उसने क्या किया, उस पत्ते को बनाया पहले तो वैसे ही पत्ता हूबहू और उसको बांध दिया creeper. But while doing so he fell ill and was diagnosed with pneumonia and after 2 days he died of that. अब वो बंदा, उसने वो बांधा और वो बीमार हुआ और न्यूमोनिया उसे भी हो गया और वो मर गया। तो बहरमान मर गया, बट मरते मरते एक यंग आर्टिस्ट को उम्मीद दे गया, एक मास्टरपीस क्रिएट कर गया, क्योंकि उस लड़की को लगा अरे वो पत्ता अभी भी है, इसका मतलब मुझमें भी अभी जान बाकी है। खुद पेंटर बहरमान जिसने ये पेंट किया था पत्ता, वो मर गया, पर उस लड़की में उम्मीद भर गया, जॉन्सी में भर गया। जैसे जॉन्सी ने बाहर देखा तो she felt happy and content that the last leaf had not fallen. इतना तेज तूफान आया पर वो लास्ट लीफ नहीं गिरा, तो उस कॉन्फिडेंस में उसको देख के खुशी हुई और वो लड़की जल्दी से रिकवर करने लगी। Soon she started recovering and thought that there might be a reason as nature also wanted her to survive. क्योंकि वो पत्ता नहीं गिरा, उसे लगा कि नेचर भी चाहते हैं, भगवान भी चाहते हैं कि मैं ना मरूं, मैं हिम्मत करूं, मैं सर्वाइव करूं। तो बहरमान तो गए, पर इस लड़की को उम्मीद दे गए और जल्द ही ये लड़की बिल्कुल रिकवर हो गई, जॉन्सी बिल्कुल रिकवर हो गई। तो देखो यार, किस्मत का खेल देखो, कोई जाते जाते किसी की जान बचा गया, किसी में पॉजिटिविटी भर गया, उम्मीद भर गया। सो the last leaf एक बड़ा ही ये इंटरेस्टिंग सा लेसन है। सू ने इन्फॉर्म किया about the death of the old artist Behrman. तो उसने सू ने इन्फॉर्म कर दिया कि ऐसे ऐसे बहरमान जी गुजर गए निमोनिया की वजह से। She told Johnsy that he died of pneumonia and he was the one who painted the last leaf on the creeper to give her an optimistic hope to survive and sacrifice his own life. तो सू ने फिर इसके ठीक होने के बाद साफ साफ बता दिया कि कैसे बहरमान ने इसे उम्मीद देने के चक्कर में बारिश में बेटा वो पूरा भीगा और वो पत्ता लगाया और वो बारिश में भीगने की वजह से उसको निमोनिया हुआ। इस लड़की की जान बचाने के लिए उसने खुद अपनी जान जोखिम में डाली और जोखिम में ही नहीं बल्कि अपनी जान खो भी दी। So the last leaf was indeed a masterpiece created by Behrman. तो जो लास्ट लीफ है वो एक ऐसा मास्टरपीस साबित हुआ कि वो जॉन्सी की जान बचा गया और बहरमान की जान ले गया। सो आई होप कितना इंटरेस्टिंग वे में लेसन आपको कराया गया है, तो आई होप आप समझ गए होंगे। सो, मेरे प्यारे बच्चों, thank you so so very much for all the love you are giving me. बेटा लेक्चर्स को अच्छे से देखिए, प्रॉपर रिविजन कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए सवालों को, एग्जाम्स नज़दीक हैं, डिले मत कीजिए, गलती से भी मिस्टेक नहीं करनी है अब, क्योंकि गुंजाइश ही नहीं है, क्योंकि वक्त ही नहीं है। नंबर अच्छे चाहिए तो मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो आप भी अपने अंदर पॉजिटिविटी लाइए, ऑप्टिमिस्टिक बनिए और चीज़ों को फेस कीजिए। मुश्किल घड़ी ज़रूर आएगी, बट आप सभी इस मुश्किल को भी पार कर जाएंगे। तो चलिए इसी पॉजिटिविटी और होप के साथ I will see you next week. Till then take care everybody, bye bye, see you.